अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। अच्छा, पिटारा ने ना एक ही जगह बैठे बैठे वीडियो बनाई, व्लॉग बनाई और फिर डायरेक्ट अगले दिन का दिखाई और उसके अंदर इसने ताहिरा की माँ का जो इंतकाल हुआ उसके बारे में बताई, वो भी लिपस्टिक लगा के। हाँ भाई, लिपस्टिक लगी हुई थी, इसको बहुत गम था। रोने की थोड़ी सी एक्टिंग भी की इसने, लेकिन रोना आया नहीं। ऐसे लोगों को रोना नहीं आता है जिस, जिनके दिल में फीलिंग ना हो किसी भी रिश्ते के लिए, सिर्फ यार वाला रिश्ता छोड़ के। तो रोने की एक्टिंग भी की, लेकिन बराबर इसके मुंह पे लिपस्टिक लगी हुई थी, मुस्कुरा के बता रही थी, लानती किरदार औरत। अच्छा, वहाँ पे ये ये भी बोली है, जब इसने ताहिरा की सिस्टर की, ताहिरा की माँ का बताई है, उसके बाद में इसने ये भी बोली है कि मेरे को कॉल आ गई थी, इसके लिए फिर मैंने व्लॉग भी नहीं बनाई, फिर मैंने वहीं पे छोड़ दी और फिर हम मैयत में चले गए। पिटारा, व्लॉग तो तेरा एक दिन पहले का था, जो कि तूने रात को एक ही जगह बैठे बैठे बनाई थोड़ा सी, और उसके बाद में डायरेक्ट तू नेक्स्ट डे दिखा रही है। तो तेरे को एक दिन पहले ही पता चल गया था कि कल ताहिरा की माँ मरने वाली है, जो तूने व्लॉग नहीं बनाई। अरे कितनी घटिया औरत है पिटारा, हर चीज़ में तू किसी ना किसी को टारगेट करती है, किसी ना किसी को कंटेंट बना लेती है, लोगों का यूज़ कर लेती है। शर्म नहीं आती तुझे? थोड़ी सी ना शर्म का डूब के मर जा। और बोल रही है कि सब जने बिछड़ जाए, माँ ना बिछड़े। माँ की तुझे कितनी पड़ी है ना, वो हमें पता है पिटारा। अच्छा, वीडियो में ये भी बोल रही है कि बाप से तो इतना अटैच नहीं होते हैं, माँ से ज़्यादा होते हैं, माँ का ज़्यादा दुख होता है। और आप लोगों ने सुना होगा इसके मुंह से, तीन साल से ये अपनी माँ के किस्से इसने कभी भी नहीं सुनाई। हाँ, बाप के किस्से सुना रही होती है कि मेरा बाप ऐसा था, मुझे इतना प्यार करता था, मेरे लिए ये किया, घर के लिए वो किया, इतनी मेहनत किया, लिखा पढ़ा नहीं था, ऐसा था वैसा था, और उसी के गुण गाते रहती है। अभी टी की माँ मरी है तो इसको सिंपैथी चाहिए, इसके लिए इसने आके आज ये बोल दी ये वाले वीडियो में कि बाप से फिर भी चलो, बाप अगर जाता है दुनिया से तो इतनी तकलीफ नहीं होती है, लेकिन माँ के जाने से ज़्यादा होती है। अरे लानती किरदार औरत, माँ हो या बाप हो, तकलीफ उतनी ही होती है, लेकिन तुझे क्या पता माँ के और बाप के जाने का एहसास क्या होता है, क्योंकि तुझे है ना सिर्फ और सिर्फ यारों की पड़ी रहती है, तुझे ना ही तो माँ बाप की पड़ी है, ना ही अपने शौहर की पड़ी है, ना ही अपनी औलादों की पड़ी है। तो तेरी ऐसी औरत आके यहाँ पे भाषण दे और रिश्तों की फीलिंग को बताए, इतने बुरे दिन नहीं आए पिटारा। तू वो औरत है कि तू मैयत की खबर दे रही है, फिर भी तेरे मुंह पे फिल्टर फूल लगा हुआ है, लिपस्टिक लगी हुई है, और तू आके यहाँ पे एहसास दिला रही है कि कितना तकलीफ होती है। लख दी लानत तेरे ऊपर।
और बोल रही है सुबह ही हमें मैसेज आ गया था टी सिस्टर की तरफ से। और पिटारा जितना तू दुख जताने की कोशिश कर रही है, वो दिन तू जब ताहिरा की माँ को देखने के लिए गई तो तूने इस तरह से टाइटल लगाई कि मेरी अम्मी को मैं देखने के लिए गई, मिलने के लिए गई। क्या टाइटल था? अम्मी से मिलने गई। और आज जब उसका, अ, इंतकाल हुआ है तो इसने टी की अम्मी का इंतकाल हुआ इस तरह से लिखी। और फिर यहाँ पे आके इस तरह से जताना कि जैसे मुझे बड़ा दुख है, तो पिटारा ये तेरे ड्रामे है ना, ये अच्छे से समझ आते हैं। और ये बता रही है कि, अ, सुबह ही कॉल आ गई थी। कॉल तो सुबह आ गई थी, लेकिन तू है ना दोपहर के बाद निकली है। इतनी कोई तू गिरी हुई औरत है, देखो तेरी नींद नहीं खराब करनी थी, इसके लिए तू वो टाइम पे निकली नहीं, तू दोपहर में निकली, शर्म तो तुझे आई नहीं। और एक कम्युनिटी लगाना ये औरत ने जरूरी नहीं समझी। अब कुछ लोग ये बोल रहे थे कि वो मैयत में गई हुई थी, इसके लिए कम्युनिटी नहीं लगाई। तो भाई मैयत में गई हुई थी, इसने पिछले दिनों में बताई थी कि 15 किलोमीटर दूर रहती है, इसके लिए खाना हम लोग बासी करके दूसरे दिन भेजेंगे। तो जब इतना लंबा 15 किलोमीटर दूर का सफ़र कर रही थी, जो कि इसने थोड़ा सी दिखाई भी कि मैं गाड़ी में बैठी हुई हूँ, और फिर वहाँ से वीडियो इसने ख़त्म कर दी। और फिर वीडियो की लेंथ बढ़ाने के लिए एंड में दुपट्टा पहन के आके बैठ गई भिखारन। तो जब ये वो सफ़र कर रही थी तो वो सफ़र में तो ये ब्लॉगिंग भी नहीं कर रही थी, कुछ नहीं कर रही थी। तो उधर पे इतना इसको टाइम नहीं मिला कि मैं छोटा सी एक कम्युनिटी डाल दूँ ताजियत की, लोगों को इत्तला कर दूँ कि जिस औरत को मैं बहुत ज़्यादा अपनी बहन मानती हूँ, बहुत ज़्यादा मैं जिसका यूज़ कर रही हूँ, जिसने केस में मुझे बड़ा हेल्प की, तो उसकी माँ का इस तरह का हो गया है तो मैं सबसे दुआएं करवा लूँ। लेकिन नहीं, इस औरत ने एक कम्युनिटी डालना ज़रूरी नहीं समझी। और ये जिस तरह से बता रही है ना कि हम लोग वहाँ पे गए थे और लोग बोल रहे हैं कि अगर गई थी तो वीडियो क्यों नहीं बनाई। देखो इसमें इतना कुछ लोग तो बोल रहे हैं कि इसने अगर गई थी तो वीडियो क्यों नहीं बनाई, इसका मतलब है ये नहीं गई थी। और कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि इसमें कितना मैनर्स आ गया है कि इसने मौत मैयत पे वीडियो नहीं बनाई। जो औरत अपने सगे मामू की मौत के ऊपर वीडियो बना सकती है तो ये टी सिस्टर की माँ इसकी क्या ही लगती है जो ये वीडियो नहीं बनाएंगी। ये वीडियो क्यों नहीं बनाई? क्योंकि ये औरत है ना सारा कुछ खत्म होने के बाद में वहाँ पे पहुंची है। ये औरत जनाजा चले जाने के बाद वहाँ पे पहुंची है, सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए, उनको अपना थोबड़ा दिखाने के लिए। इसके लिए ये घटिया औरत ने ना वीडियो नहीं बनाई, वरना ये वीडियो जरूर बनाती। ये हर किसी को कैश कैसे करवाना है ना इसको बहुत अच्छे से आता है। और देखो गाड़ी में इसने जो छोटा सी क्लिप बनाई है ना, तो उसके अंदर ये क्या बोल रही है कि रश है, फंसे हुए हैं। और वहाँ पे अगर आप लोग देखोगे ना तो शाम का टाइम है और इसने बहाना वहाँ पे डाल दी कि रश है, फंसे हुए। तो ये औरत है ना जनाजे पे पहुंची ही नहीं है, इतनी कोई ये घटिया औरत है।
अच्छा, आगे इसने ये बोली कि दो जनाजा था, दो जनाजा था, एक काफ़ी बड़ा था और एक और रखे थे वो जो टी सिस्टर है उसके भाई के लिए। तो ये लोग पहले वाले में तो नहीं पहुंच सके, दूसरे वाले में पहुंचे और उसका भाई बहुत कहीं पे दूर था तो उसके आने की वजह से वो नहीं पहुंच पाया था पहले वाले पे, तो इसके लिए दूसरा रखे थे। पहली बात तो दो जनाजा मेरे नहीं हिसाब से कि रखा जाता है, कौन से हिसाब से दो जनाजा रखा गया? ये लोग क्या अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से मौत मैयत शादी ब्याह और ये सारा कुछ करते हैं? जनाजे की नमाज एक ही पढ़ी जाती है ना कि दो। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात कि उसका भाई कहीं से आ रहा था इसके लिए वो लेट हो गया, समझ में आ गया पिटारा, लेकिन तू तो वहीं पे रहती है, तू क्यों नहीं फर्स्ट जनाजे में पहुंच सकी? तुम लोग क्यों सेकंड में पहुंचे? तो इससे पता चलता है कि तू कितनी ज़्यादा अच्छी है और कितना तेरे को दुख हुआ और कितना तू जल्दी से पहुंच गई वहाँ पे ना, वो देख लिया हम लोगों ने। इतनी तू घटिया औरत है ना कि हर जगह पे ना तू सिर्फ और सिर्फ गालियां खाने वाले ही काम करती है और जानबूझ के करती है, क्योंकि तेरे को किसी की पड़ी नहीं है। तू सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए ना ये सारे ड्रामे करके दिखाती है। हमें क्या पता भाई तू गई भी कि नहीं गई, बहाना कर दी होंगी, बोल दी होंगी ठीक हो कि कोई अगर पूछे तो बताना कि मैं आई थी, हमें क्या पता भाई। और जो इसने गाड़ी वाला क्लिप बताया बनाई है उसके अंदर साफ नजर आ रहा है कि शाम का टाइम है, फिर भी ये औरत क्या बहाना कर रही है कि हम लोग जनाजे में गए थे ना, इसके लिए मैंने वीडियो नहीं बना पाई और नेक्स्ट डे हो चुका है। मतलब ये जो इसने वीडियो डाली है वो तीन दिन का वीडियो उठा के डाली है। सोचो ये औरत कितनी काम चोर है, कितनी इसकी भर गई है। लोगों ने फंड दे दे के और पता नहीं क्या काले पीले धंधे कर करके इतना कमा लिए ना कि अब इसका ना मन नहीं करता व्लॉगिंग करने का। ये मैं नहीं, इसने खुद ने वीडियो में बोली है कि मेरा अब मन नहीं करता है, देखूंगी, बनाऊंगी, आऊंगी रूटीन में, इस तरह से बातें। मुझे तो लगता है बहुत जल्दी ना ये वाइटी छोड़ देंगी, इसी तरह के क्लिप डालती रहेंगी, एक ही जगह बैठ के थोड़ी बहुत बातें कर लेंगी, थोड़ा बहुत कंटेंट बनाने की कोशिश करेंगी, बच्चों के साथ में खिलौने से खेल के, बच्चों को जलील करके, इसी तरह से थोड़े बहुत क्लिप बना बना के डालेंगी। बाकी प्रॉपर रूटीन में ये कभी भी नहीं आएंगी और ना ही इसको अब ज़रूरत है। मेरे ख्याल से जितना इसको फंडिंग से और इधर उधर से जितना पैसा आ रहा है और जितने इसने काले पीले धंधे खोल के रखी है पीछे, उस सब जगह से जितना पैसा आ रहा है ना, तो उतना पैसा तो मेरे को नहीं लगता कि वाईटी से अब इसको आ रहा है इसके लिए। और दूसरी बात कि इसकी ज़िंदगी में इतने ज़्यादा राज है ना कि वो सबको लेके ये वीडियो बना भी नहीं सकती है। तो देखते हैं, इसके तो इरादे बिल्कुल भी नहीं लग रहे कि ये व्लॉगिंग करना चाहती है आगे। जिस तरह से इसने मुंह बना के बोली है ना, उससे उससे पता चल रहा है कि पिटारा को ब्लॉगिंग में अब बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। और बहुत अच्छा होगा पिटारा कि तू मनहूस औरत है ना, वाईटी से दफा हो जाए। अच्छा, आप लोगों को याद होगा जब इसकी बेटियों का बर्थडे था या इसने जब अफ्तार की पार्टी की जो ये रखी थी, अफ्तार की जो दावत रखी थी और मीटअप हो गया इसका, हर एक चीज़ में ये औरत बाद में पहुंची है, पहले आ, वो पहुंची है टी सिस्टर, हर जगह पे वो पहले पहुंची है, ये औरत बाद में पहुंची। लेकिन जब उसकी माँ मरी ना तो ये औरत वहां पे नहीं पहुंच पाई। ये बोल रही है हम लोग दूसरे janaje में पहुंचे। सोचो कि ये किसके साथ में कितनी मुखलिस है। और वो टी सिस्टर को भी मैं बोलती हूँ ना शर्म आना चाहिए जो ऐसी औरत से रिश्ता रखी है। ज़रूरत क्या थी ये औरत को खबर भेजने की और ये औरत को एड्रेस देने की, बुलाने की। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी औरत को मुंह भी लगाना चाहिए। लेकिन पता नहीं तुम्हारे कौन से राज है, कौन सी फंडिंग की है, कौन सा तुम लोगों ने गैर कानूनी काम किए है जो कि जिसके सारे प्रूफ पिटारा के पास में है, जिसकी वजह से तुम लोग डर के इसको चाटते हो। अच्छा, ये आगे इसने ये भी बताई कि मैं वहां पे गई तो ताहिरा फायजा एक दूसरे से गले लग के रो रहे थे और फिर इसको बताया कि अम्मी आपको बड़ा याद कर रही थी और इसकी तारीफ कर रही थी कि बहुत अच्छी है ये। मतलब ये बात सुन के मुझे इतनी हंसी भी आई, मेरे को गुस्सा भी आया कि उन लोग अपने गम में होंगे, माँ के गुजर जाने का या बाप के गुजर जाने का गम क्या होता है ना, इस घटिया औरत को पता नहीं है। वो गम में ना इंसान को होश नहीं होता है। और ये बोल रही है कि उन लोगों ने इसको बताया कि वो इसको याद कर रही थी और इसकी तारीफ कर रही थी कि ये बहुत अच्छी है। अरे पिटारा बस कर दे, अपनी तारीफ का तुझे इतना ज़्यादा शौक है कि तू एक मरहूम इंसान को भी नहीं छोड़ रही है। अरे लानत से भरी औरत, लानती किरदार औरत, थोड़ी सी शर्म ही कर लेती। मतलब कि वो औरत कितने दिन से बीमार है, महीनों से बीमार है, वो हॉस्पिटल में है, वो अल्लाह को याद नहीं कर रही, अल्लाह की तारीफ नहीं कर रही, अपनी बेटियों की तारीफ नहीं कर रही है। वो किसकी तारीफ कर रही है? एक जानिया औरत की। वो किसको याद कर रही है? जानिया को। वाह पिटारा, वो जानिया जो कि उसकी मैयत में टाइम पे पहुंच भी नहीं पाई, वो जानिया को वो याद कर रही है। कभी भी आप लोगों ने इसके वीडियो में देखे है उसकी माँ को? ना इसका राब्ता, ना इसका लेना, ना देना, ना इसकी कोई दोस्ती, ना यारी, कुछ भी नहीं, ना रिश्तेदारी, कुछ भी नहीं। और वो क्या कर रही, मरने से पहले इसको याद कर रही है और इसको याद भी कर रही है। और ये इतनी अच्छी है, इतनी अच्छी है कि ये हर दो दिन में इसको हॉस्पिटल में मिलने जा रही थी, क्योंकि पता था ना इतनी क्रिटिकल कंडीशन में है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो ये बहुत अच्छे से फर्ज निभा रही थी, बार बार उसको मिलने जा रही थी ना, इसके लिए वो इसको याद कर रही थी कि दो दिन हो गए जानिया पिटारा नहीं आई। अरे बस कर पिटारा, झूठी मक्कार औरत, उन लोगों ने सब छोड़े और तेरी तारीफ का बताते बैठे थे, लानती किरदार झूठी। और जिस तरह से ये बोल रही है इतनी घटिया है यार, सच्ची में ये औरत के ऊपर इतना गुस्सा आता है ना मुझे, जिसकी कोई हद नहीं है।
इतना गुस्सा आता है। बोल रही है कि मैं मेरे अब्बू को याद करती हूँ, लेकिन अब्बू जाने से फिर भी हम सरवाइव कर लेते हैं, लेकिन माँ का दुख ऐसा होता है। मतलब क्या है, जाने से कोई भी चले जाए पिटारा दुनिया से, वो बोलते हैं ना चलती का नाम गाड़ी, वही ज़िंदगी का फ़लसफ़ा है कि दुनिया से कोई भी जाए ज़िंदगी चलती ही रहती है, रुकती नहीं है। बाकी ये दुख है ना, ना माँ का कम होता है ना बाप का कम होता है। इतने टाइम तक लग के तू बाप के गुण गा रही थी, अब बोल रही है कि माँ का दुख ज़्यादा होता है। जाहिर सी बात है माँ को बुलाना है ना, और उसकी माँ मरी तो कंटेंट तो तू ही बनाएंगी, क्योंकि तेरी आदत है दूसरे के दुख का, दूसरे के सुख का, दूसरे के बिजनेस का, दूसरे की कोई भी चीज़ का कंटेंट कैसे बनाना है ना, वो तुझे बहुत अच्छे से पता है, क्योंकि तू एक नंबर की चट्टी औरत है। इतने टाइम तक लग के तेरे को तेरी माँ की यादें नहीं आई, तेरे को तेरी माँ की कोई चीज़ इसने कभी नहीं बोली क्या हमारी अम्मी ये करती थी वैसे करती थी। हमेशा बाप की तारीफें की, बाप से अटैच थी, बाप बहुत प्यार करता था, बाप मर नहीं रहा था कि तू पहले किसी के नीचे चली जा फिर मैं जाके मरूंगा। हर बार बाप बाप करती थी। इस वीडियो में बोल रही है बाप के जाने से तो सरवाइव हो सकता है, माँ नहीं मरना चाहिए। लख दी लानत है तेरे ऊपर घटिया औरत। और ये भी इसने क्यों डायलॉग मारी है, समझदार को इशारा ही काफी है। ये अपनी माँ को है ना इमोशनल ब्लैकमेल करने के लिए इसने मारी है कि मैं अम्मा से ज्यादा प्यार करती हूँ, जबकि इसको किसी से भी प्यार नहीं है, इसको अपनी सगी औलाद से प्यार नहीं है। वो क्या ही अम्मा अब्बा से प्यार करेंगी। अगर इतना ही प्यार करती तो इसकी माँ को गुलाम के ऊपर लटकने की जरूरत पड़ती, इसको शादी करने की जरूरत पड़ती। बेचारा वो औलादें दूसरी होती है, जिस तरह की तू एक्टिंग कर रही है ना, असल जिंदगी में वो औलादें दूसरी होती है, तेरे जैसी नहीं होती है। जिसने अपने माँ बाप की इज्जत का नहीं सोची, अपने माँ बाप की जिंदगी का नहीं सोची, वो वो तूने घटिया घटिया काम की, वो वो काम की तूने जिसके वजह से तेरी माँ को अटैक आ सकता था, तेरी माँ मर सकती थी, लेकिन तूने कभी भी अपनी माँ का, अपने बच्चों का, अपने हस्बैंड का नहीं सोची, और यहाँ पे आके तू सिंपैथी ले रही है, घटिया औरत। अच्छा, इसके बाद में फिर ये बोलने शुरू हो गई कि रात को चार साढ़े चार बजे मैं डर के उठी, मैं कभी तीन बजे डर के उठ जाती हूँ। पहली बात तो पिटारा तू सोती ही नहीं है, तू जब दिन निकल जाता है, सूरज उग जाता है ना, तब जाके तू सोती है। तो सबसे बड़ा झूठ तो तेरा यहीं पे पकड़ा गया कि तू चार साढ़े चार बजे डर के उठ गई। डर के उठने के लिए सोना भी तो पड़ता है ना। और तेरी आंखों पे, तेरी होठों पे कभी किधर कभी किधर मेकअप हमेशा नजर आता है, उससे पता चलता है कि रातों को तू कौन से धंधे करती है, कौन से काम करती है। याद ही होगा आप लोगों को, जब इसके घर में रमज़ान था तो रात के पौने तीन बजे अ, डोर बेल बजी थी और उससे पता चला था कि पिटारा रात भर ना अय्याशियाँ करती है। और इसने खुद ने भी अपने वीडियो में कितनी बार बताई है कि ये औरत सोती ही नहीं है रात में, ये दिन में सोती है सुबह होने के बाद। तो सबसे पहला और सबसे बड़ा झूठ तो यहीं पे था कि तूने बोली कि तू रात को डर के उठ गई।
अच्छा भाई, आगे इसने कहानी सुनाई कि एक बिल्डिंग थी, वहाँ पे मैं किसी के साथ में जा रही थी, वो मेरे साथ थी, वो एक औरत थी। फिर हम पहले माले पे गए, दूसरे पे गए, तीसरे पे गए, फिर वो औरत ने मुझे धक्का दे दी और उसने मुझे बोली कि देखो तुम गिर चुकी हो, तुम पूरी तरह से गिर चुकी हो। और ये कहानी सुनाने से पहले इसने ये भी बोली कि मेरा प्रॉपर वीडियो नहीं आ रहा है, मैं बहुत जल्दी अ, अपनी रूटीन पे आऊँगी। फिर बोलती है मैं नहीं आऊँगी। इस तरह से इसने यहाँ पे बातें की और फिर अगली लाइन में ये इसने ये बताई कि किसी ने मेरे को गिरा दिया और मैंने उसका हाथ पकड़ ली, मैं बोली नहीं मैं नहीं गिरूंगी, मैं नहीं गिरूंगी। और वो जोर जोर से हंस रही थी, एक जैसे एक शैतानों वाली हंसी हंस रही थी, एक क्रिमिनल वाली हंसी हंस रही थी। इस तरह से इसने बताने की कोशिश की। और आप लोग खुद सोचो कि ये औरत सपना बता रही है कि कहानी बना के बता रही है या अस्सी असल किसी की कहानी है जो कि ये बता रही है। इसी वीडियो में अम्मी का जिक्र करना, इसी वीडियो में इस तरह की कहानी बताना कि मैं बिल्डिंग में थी, मुझे किसी ने धक्का दिया, मैं उसका हाथ पकड़ ली कि तुम्हारा हाथ टूट जाएगा चलेगा लेकिन मैं छोड़ूंगी नहीं, किसी ने मुझे गिराने की कोशिश किया। हमेशा इसका डायलॉग रहता है, लोग मुझे गिराना चाहते हैं, लोग मुझे गिराना चाहते हैं, मेरे ख़ानदान वाले गिराना चाहते हैं, मेरी बहन गिराना चाहती, मेरे ससुराल वाले गिराना चाहते हैं। और वही डायलॉग इसका ये सपने में भी था। तो आप लोग खुद सोचो क्या ये इसका सपना था या जड़ी हुई कहानी जो कि खुद ही इसने स्क्रिप्ट करके लिखी है और यहाँ पे आके सुना रही है, या इसकी अम्मी का कोई सच जो कि ये ब्लैकमेल करने के लिए यहाँ पे सपने के तौर पे बता रही है। पहले भी इसने इसी तरह से की थी, जब इसकी अम्मी नहीं आ रही थी तो इसकी अम्मी की इसने चार पाई की कहानी बताई थी और इसकी अम्मी भागी भागी चली आई थी। और अभी ये सपने को लेके कोई कहानी बता रही है और ये बोल भी रही है कि एक औरत थी, वो औरत ने धक्का दी, वो औरत गिराना चाहती थी लेकिन इसने हाथ नहीं छोड़ी। तो आप लोग खुद समझ सकते हो कि ये औरत कितनी ज़्यादा चालाक है, किस तरह से अपनी माँ को ब्लैकमेल कर रही है, किस तरह से किसकी कहानी बता रही है। अब यहाँ पे लोग बोल रहे हैं कि ये मुर्दा को बोली है, कोई बोल रहा है टी सिस्टर को बोली है कि वो लोग इसको गिराना चाहते हैं, इसने हिंट दी है, ये ट्रोल करवाना चाहती है। लेकिन अगर आप लोग इसकी दिमाग को अगर समझते हो ना, तो मेरे हिसाब से ना ये अपनी माँ को ब्लैकमेल कर रही है। हो सकता है उसने गुलाम की बीवी को कहीं से गिराने की कोशिश की होगी, उसने हाथ नहीं छोड़ी, वो नहीं गिरी, उसके बाद में गुलाम ने फिर अपनी बीवी को किस तरह से एक्सीडेंट के थ्रू ये सारा कुछ करवाया था। तो आप लोग खुद समझ सकते हो कि ये औरत अगर कोई बात करती है ना तो वो ऐसे ही नहीं करती है, उसके पीछे इसका कोई ना कोई मकसद होता है, कोई ना कोई इसका गेम होता है, कोई ना कोई इसके अंदर कुछ ना कुछ बात होती है, तभी ये औरत इस तरह की बातें कर रही है। वरना ये औरत है ना आके सपना बताए, और प्रॉपर सपना बता रही है, जबकि सभी को पता है कि इंसान है ना अगर इस तरह का भयानक सपना देखता भी है ना तो बहुत कम होता है कि याद रहे, वरना इंसान है ना भूल जाता है। अगर ऐसे सपने कोई देखे भी ना तो ज़्यादातर उसमें से बहुत सारे बातें रहती है जो इंसान भूल जाता है, लेकिन ये इस तरह से बता रही है जैसे इसने सपना नहीं कोई मूवी देखी हो, जैसे इसने सपना नहीं कोई स्क्रिप्ट पढ़ी हो। तो ये अपने सपोर्टरों को तो खैर मुझे नहीं लगता है कि उन लोगों को ये हिंट दे रही है। ये जिस तरह से यहाँ पे दुपट्टा पहन के आके अम्मा के नाम पे सिंपैथी लेना और फिर बाद में वीडियो नहीं बना पा रही हूँ ये बोलना, और फिर ये सारा कुछ के आ, किसी ने मुझे धक्का दे दिया, मैं लटक गई, मैं हाथ पकड़ ली, मुझे गिराने की कोशिश की गई, मैंने बोली मैं नहीं गिरूंगी, और वो हंस रही थी, शैतानों की तरह हंस रही थी और ये डर गई। अरे रे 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 पिटारा, कितनी बड़ी यूट्यूबर है तू, कितनी बड़ी तू इंसान है कि लोग तुझे गिराने की कोशिश करेंगे, है ना। और ये इस तरह की औरत है, एक एक चीज के लिए ये आके वीडियो बना लेती है, दुपट्टा पहन पहन के बैठ जाती है, जबकि इसके डायलॉग होते थे मैं तो किसी को जवाब नहीं देती, मैं तो यहाँ पे आके किसी को कुछ नहीं बोलती, मैं तो अल्लाह के ऊपर छोड़ती हूँ, मैं तो सब्र करती हूँ। सलमा को देखो एक कमेंट बर्दाश्त नहीं होता, तो तू देख पिटारा तेरी औकात, तेरे से तो सपना बर्दाश्त नहीं हुआ, तू आके यहाँ पे भौंकने बैठ गई। और ये तूने किसको हिंट दी है ना बहुत अच्छे से पता है। अब टेंशन मत ले, अब आएंगी तेरी अम्मा भाग के, क्योंकि तूने उसके कांड का थोड़ा सी यहाँ पे सपने के थ्रू बता दी ना, अब तेरी अम्मा जरूर भाग के आएंगी। बाकी आप लोगों को क्या लगता है इसके सपने को लेके मुझे कमेंट में जरूर बताना, क्योंकि इस तरह की बातें ये औरत कब कैसे क्यों किस सेंस में करती है ना, आ, मैं इसकी रग रग से वाकिफ हूँ। मुझे तो यही लगता है कि अपनी अम्मी को ब्लैकमेल कर रही है, अपनी अम्मी की कहानी सुना रही है, या किसी और की कहानी जिसमें इसकी अम्मी इन्वॉल्व हो, औरत की जगह आदमी हो वहाँ पे जो बिल्डिंग में गिराने की कोशिश किया हो, जबकि आप लोगों ने इसको नहीं देखा होगा कि कोई बिल्डिंग वगैरह में, या हो सकता है कि उसके पिटारा का जो बाप था उसको गिराने की कोशिश की थी इसकी माँ ने, या इसकी माँ का गंदा रिश्ता पकड़ा गया था तो किसी ने इसकी माँ को गिराने की कोशिश की थी, या पिटारा खुद मतलब इस तरह का हिंट दे रही है कि अगर तुम नहीं आओगी तो मैं किसी बड़ी बिल्डिंग पे जाके वहां से गिर जाऊंगी, मैं कूद जाऊंगी, मर जाऊंगी, मिट जाऊंगी। इस तरह की धमकी देने की अपनी माँ को कोशिश कर रही है ताकि वो आए और इसके घर के बर्तन धोए, इसके घर का टॉयलेट साफ करे। तो ये बहुत चालू है भाई। तो आप लोगों की क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताना, और इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।